इस Realme Buds Air 6 का जैसे ही लॉन्च डेट आया उसी के बाद से ही आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहा था कि भाई इसका वीडियो बनाओ। तो नॉर्मली तो भाई हम प्रोडक्ट परचेस करके उसके बाद वीडियोस बनाते हैं, तो इसलिए 27 तारीख को ये लॉन्च हुआ था, मेरे पास 31 तारीख को डिलीवर्ड हुआ एंड then मैंने कंटिन्यूअसली इसको 7 दिन यूज़ किया एंड आज 6 तारीख है, 6 जून, जब हम इस वीडियो को शूट कर रहे हैं एंड आप लोगों को एक Detailed Review देने जा रहे हैं इस Realme Buds Air 6 के बारे में। वैसे जब मैंने ऑन पेपर इनके सारे स्पेक्स के बारे में पढ़ा तो मुझे लगा कि इसको लॉन्च करने का क्यों जरूरत पड़ा, because जो Realme Buds Air 5 है ना, इसका पिछला वाला वर्जन, इसमें वही सारा सिमिलर फीचर्स देखने को मिलता है अगर आप Air 6 के साथ कंपेयर करेंगे एंड दोनों का प्राइस भी सिमिलर है, तो क्यों, मतलब क्यों इस 6 को लॉन्च किया गया है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इन दोनों TWS को साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे एंड इस Air 6 का एक फुल रिव्यू आप लोगों को देंगे कि क्या इसको परचेस करना सही रहेगा या फिर नहीं 7 दिन यूज करने के बाद। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बट हाँ, अगर आप इसका अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं तो एक शॉर्ट वीडियो हमने ऑलरेडी चैनल पर पोस्ट किया हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो मैंने इसको Flame Silver कलर के साथ परचेस किया था। आपको एक और कलर वेरिएंट मिल जाता है जो कि है Forrest Green, वो कलर भी मुझे काफी अच्छा लगा। अगर आप थोड़ा डार्क टाइप का कलर चाहते हैं तो डेफिनेटली आप उस कलर के साथ जा सकते हैं। बट अगर आप Air 5 के साथ कंपेयर करेंगे तो दोनों में आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, चाहे वो बिल्ड क्वालिटी में हो, लुक्स में हो, डिजाइन में हो, सब कुछ आपको एग्जैक्टली सिमिलर मिल जाता है। सेम जगह पे दोनों में एलईडी लाइट मिल जाता है, चार्जिंग पोर्ट को अगर आप देखेंगे, साइड के रीसेट बटन को देखेंगे, सारा कुछ एग्जैक्टली सिमिलर है। Then अगर आप लीड को देखेंगे तो लीड का क्वालिटी हो, मैग्नेट हो, सारा कुछ सिमिलर है। एंड अंदर के साइड में डुअल कलर का यूज किया गया। Realme Buds Air 5 में आपको ब्लैक कलर मिल जाता है, बट यहाँ पर ये जो सिल्वर फ्लेम वाला कलर है इसमें अंदर के साइड पे ऑरेंज टाइप का कलर यूज किया गया है। तो हाँ, एक चीज बताना भूल गया कि केस का जो ऊपर का हिस्सा है ना, यहाँ पर आपको कोई भी स्क्रैचेस देखने को नहीं मिलेगा। इस Air 5 को मैंने काफी लंबे समय तक यूज किया बट फिर भी कोई स्क्रैचेस नहीं है। एंड इसको भी मैं 7 दिन से यूज करूं, ऊपर का हिस्सा मैट फिनिश होने की वजह से मुझे सिंगल स्क्रैचेस भी अभी तक इसमें देखने को नहीं मिला है। एंड ईयरबड्स का जो मैग्नेट है वो भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, अगर आप इस तरह से जोर जोर से भी करते हैं तब भी दोनों में से कोई भी नहीं गिरता है। एंड then अगर आप ईयरबड्स में देखेंगे तो यहाँ पर भी इन दोनों के डिजाइन में आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, कलर कॉम्बिनेशन में आपको थोड़ा सा डिफरेंस जरूर मिल जाता है। अगर आप Air 6 को देखेंगे तो यहाँ पर बाहर के हिस्से में सिल्वर कलर का यूज किया गया, अंदर के हिस्से में व्हाइट कलर का यूज किया गया। एंड जो ईयर टिप्स है ना, इसके अंदर भी जो realme का येलो टाइप का कलर है ना, उसको यूज किया गया। तो दिखने में Realme Buds Air 6 थोड़ा सा डेफिनेटली बेटर फील करवाता है। अगर आप Air 5 के साथ कंपेयर करेंगे, Air 5 आपको सिंगल कलर के साथ ही मिल जाता है। बट जैसे कि मैंने कहा कि डिजाइन एग्जैक्टली सेम है, तो इस वजह से जो कंफर्ट है, जो फिटिंग है, वो आपको दोनों में ही सेम मिल जाता है। एंड डेफिनेटली जो फिटिंग है वो आपको बहुत तगड़ा मिल जाता है, चाहे आप सो सो के यूज कीजिए, रनिंग के टाइम पे यूज कीजिए, वर्कआउट के टाइम पे यूज कीजिए, आपके कान से बिल्कुल भी दोनों में से कोई भी नहीं गिरता। एंड साथ ही साथ बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है। अगर आप लॉन्ग आवर्स तक यूज करना चाहते हैं, 4-5 घंटा, 6 घंटा, 7 घंटा यूज करना चाहते हैं, आपको बिल्कुल भी इरिटेशन फील नहीं होगा। आप आराम से लॉन्ग टाइम तक दोनों को ही यूज कर सकते हैं। और अगर आप आईपी रेटिंग में देखेंगे तो यहाँ पर हल्का सा एक डिफरेंस मिल जाता है। Air 5 में आपको IPX4 का रेटिंग मिल जाता है, जबकि Air 6 में आपको IP54 5 का रेटिंग मिल जाता है, यानी कि स्वेट प्रूफ के साथ साथ ये डस्ट प्रूफ भी है, जो कि एयर 5 नहीं है। और अगर आप टच फंक्शन में देखेंगे तो जो बेसिक टच फंक्शन है वो आपको दोनों में ही सेम मिल जाता है। बट हाँ, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो realme लिंक आपका सपोर्ट दोनों में ही मिल जाता है, तो ऐप के अंदर जाके खुद के हिसाब से आप कस्टमाइज करके यूज कर सकते हैं। सिंगल टैप में दोनों में ही कुछ काम नहीं होता है, डबल टैप से आप कस्टमाइज कर सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि भाई जो डिजाइन है या फिर जो बिल्ड क्वालिटी, यहाँ पर आपको कहीं पर भी छोटा सा कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, सिवाय जो कलर कॉम्बिनेशन है। बाकी जो बिल्ड क्वालिटी है, जो कंफर्ट है, वो आपको नेक्स्ट लेवल का मिल जाता है। तो आप दोनों में से किसी के साथ भी जा सकते हैं।
तो अभी अभी जो मेरी आवाज़ सुन रहा है ये रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्टली कैमरा के माइक से। एंड अभी हम इस realme के नए टी डब्ल्यू एस में स्विच करके देखेंगे कि इसका क्वालिटी कैसा मिल जाता है एंड कितना नॉइज़ को ये कैंसिल कर पाता है। तो चलिए स्विच करते हैं।
एंड अभी हमने स्विच कर लिया इस Realme Buds Air 6 में। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि किस तरह का आपको कॉल क्वालिटी मिल जाता है, नॉइज को कितना कैंसिल कर पाता है जब भी पास से गाड़ी वगैरह गुजर के जा रहा है। एंड अभी हम आउटडोर में आके बात कर रहे हैं। तो अगर आपको ये टेस्ट हेल्पफुल लगा, वीडियो हेल्पफुल लगा, तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसी तरह का टेस्ट हम हर वीडियोस में करते रहते हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
Realme के इन दोनों ही TWS के एक एक ईयरबड में तीन तीन करके माइक का यूज किया गया, तो कुल मिला के सिक्स माइक का सपोर्ट आपको यहाँ पर मिल जाता है। हालांकि वो बात अलग है कि जब आप किसी के साथ फोन में बात करते हैं तो एक ही साइड का जो माइक है वो काम करता है, यानी कि एक टाइम पे मैक्सिमम तीन माइक ही काम कर सकता है। एंड जो कॉल क्वालिटी है, अगर आप कंपेरिजन के हिसाब से देखेंगे तो यहाँ पर मैंने कोई भी डिफरेंस नोटिस नहीं किया। बट हाँ, अगर रिव्यू के पर्पस में मैं आपको बताऊं तो डेफिनेटली जो कॉल क्वालिटी है वो आपको बहुत कमाल का मिल जाता है। चाहे आप इंडोर में बात करें या फिर आउटडोर में जाके बात करें, जो नॉइस कैंसलेशन है वो बहुत अच्छा है, जो बैकग्राउंड का नॉइस है उसको बहुत अच्छे से कैंसिल कर देता है। एंड साथ ही साथ आपका जो वॉइस है ना वो कॉन्स्टेंटली एक ही आवाज में जाता है जब पीछे से बहुत ज्यादा शोर होता है। सो डेफिनेटली कॉलिंग पर्पस में अगर आप एक TWS ढूंढ रहे हैं तो अंडर थ्री थाउजेंड रुपीज में ये वन ऑफ द बेस्ट है जिसको आप बिल्कुल परचेस कर सकते हैं। चाहे लॉन्ग आवर्स तक बात करना है, मीटिंग वगैरह के लिए यूज करना है तो आप आराम से यूज कर सकते हैं। बट हाँ, एक बहुत बड़ा डिफरेंस आपको मिल जाता है अगर आप बैटरी बैकअप में देखेंगे। जब हमने इस एयर 5 का वीडियो बनाया था उस वक्त मैंने कहा था कि सब कुछ बहुत अच्छा है, सिर्फ सिंगल चार्ज में अगर आप यूज करना चाहते हैं तो विथ एएनसी आपको साढ़े चार घंटे का बैटरी बैकअप मिलता था, जो कि मुझे हल्का सा कम लगा था। लेकिन उस चीज को यहां पर भरपाई कर दिया गया है। इस एयर 6 में आप सिंगल चार्ज में एक एक ईयरबड्स को करीब साढ़े छह घंटा तक विथ एएनसी यूज कर सकते हैं एंड विदाउट एएनसी यूज करेंगे तब आप 10 घंटा तक यूज कर सकते हैं, जो कि डेफिनेटली एक बहुत बड़ा नंबर है, क्योंकि एयर 5 में आपको विदाउट एएनसी भी 7 घंटे का मिलता था। तो यहाँ पर डेफिनेटली मैंने इंप्रूवमेंट नोटिस किया है एंड ऐसा नहीं कि कंपनी के ऑफिशियल नंबर को ही मैं बता रहा हूँ, मैंने पर्सनली इसको चेक भी किया है। विदाउट एएनसी मुझे 9 घंटे ज्यादा बैटरी बैकअप मिला है 70% वॉल्यूम में एंड विथ एएनसी 6 घंटे से ज्यादा बैटरी बैकअप मिला है। हाँ, अगर आप केस के साथ मिला के देखेंगे तो यहाँ पर ज्यादा डिफरेंस नहीं है। एयर 5 में 38 आवर्स का मिलता था जबकि एयर 6 में 40 घंटे का दिया गया है। और कनेक्टिविटी में देखेंगे तो भले ही एयर 6 नया हो
बट इसमें आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। एयर 5 में भी ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट था, इसमें भी 5.3 है, 5.4 नहीं है। साथ ही गूगल फर्स्ट पेयरिंग का सपोर्ट दोनों में मिल जाता है, realme लिंक ऐप का सपोर्ट दोनों में ही मिल जाता है। तो जो ऐप का फंक्शन है वो भी आपको दोनों में ही सेम मिल जाता है। एयर 6 का मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा दे रहा हूँ, आप नोटिस कर सकते हैं। जैसे आप ऐप को ओपन करेंगे तो बैटरी परसेंटेज आपका यहाँ पर शो कर देता है एंड then आपको नॉइस कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाता है, जहां पर आप जो एएनसी फीचर्स है उसको ऑन ऑफ कर सकते हैं या फिर ट्रांसपेरेंसी जो मोड है उसमें आप स्विच करके यूज कर सकते हैं। एंड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एएनसी मोड को जैसे आप सिलेक्ट करते हैं तो नीचे आपको नॉइस कैंसिलेशन के अंदर स्मार्ट, मैक्स, मॉडरेट, माइल्ड इस तरह का चार अलग अलग ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप ज्यादा एएनसी के साथ यूज नहीं करना चाहते तो आप माइल्ड को सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप स्मार्ट को सिलेक्ट करेंगे तो आपके आसपास के एनवायरनमेंट के हिसाब से ये ऑटोमेटिकली एएनसी के लेवल को कम ज्यादा करता रहेगा, तो आप खुद के हिसाब से यूज कर सकते हैं। एंड अगर आप ट्रांसपेरेंसी ऑप्शन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको एनहांस वॉइस करके ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करेंगे तो अगर आपके सामने कोई इंसान बात कर रहा है तो उनका जो वॉइस है ना वो और भी क्लियर आपको सुनाई देता है इस ट्रांसपेरेंसी मोड के अंदर। Then नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट मिल जाता है, जिसके अंदर आपको चार अलग अलग इक्वलाइजर मिल जाता है जिसको आप चेंज करके यूज कर सकते हैं। साथ ही कस्टमाइज करके क्रिएट करना चाहते हैं तो वो ऑप्शन भी आपके पास अवेलेबल है, आप इस तरह से कर सकते हैं। एंड then आपको हाई रिज जो मोड है इसको ऑन करने का ऑप्शन मिल जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपको एयर 5 में नहीं मिलता है। Then आपको डायनामिक बेस का ऑप्शन मिल जाता है, आप बेस का जो इंटेंसिटी है उसको कम ज्यादा कर सकते हैं। साथ ही आपको वॉल्यूम एनहेंसर का ऑप्शन मिल जाता है। एंड then आपको गेम मोड को ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से आप कर सकते हैं। इसके अलावा ईयरबड फिट टेस्ट का ऑप्शन मिल जाता है। Then आपको माइंड फ्लो मोड बोल के एक ऑप्शन मिल जाता है जो कि एयर 5 में नहीं है। अगर आप इसमें देखेंगे तो इसके अंदर आपको काफी सारा अलग अलग ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप इसमें से किसी को भी प्ले करते हैं ना तो उसके हिसाब से आपको साउंड सुनने को मिलता है। यानी कि अगर आप इस वार्म सनराइज को प्ले करते हैं ना, आपको नेचर का जैसे कि मॉर्निंग के टाइम पे साउंड सुनने को मिलता है, उस तरह का साउंड यहाँ पर प्ले होता है। तो हाँ ठीक है, बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने का जरूरत नहीं है, because YouTube वगैरह में इस तरह का साउंड आपको बहुत सारा मिल जाएगा। बट हाँ, इसके बाद डेफिनेटली आपको एक बहुत अच्छा ऑप्शन मिल जाए जो कि है बटन सेटिंग्स। आप इसके अंदर जाके जो भी बटन फंक्शन है उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। डबल टैप में क्या चाहिए, ट्रिपल टैप में क्या चाहिए, टच एंड होल्ड में क्या चाहिए, right earbud and left earbud का अलग अलग से यहाँ पर सिलेक्ट करके आप खुद के हिसाब से यूज कर सकते हैं। इसके बाद आप मोर ऑप्शन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर जो ऑटो प्ले पॉज यानी कि जो वायर डिटेक्शन है उसको ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाता है। Then auto answer का जो फंक्शन है इसको भी ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाता है। यानी कि जब आपके पास कोई इनकमिंग कॉल आता है ना, तो जैसे आप केस से ईयरबड्स को निकाल के आपके कान में लगाएंगे तो जो कॉल है वो ऑटोमेटिकली रिसीव हो जाता है। एंड ये फंक्शन मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद आपको फाइंड my phone का ऑप्शन मिल जाता है। Then देख सकते हैं टोटल का ऑप्शन मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलमोस्ट 20 घंटे के आसपास दोनों ईयरबड्स को मैंने यूज कर लिया है एंड उसके बाद ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो सोच सकते हैं कि भाई ऐसा नहीं कि बिना यूज़ करके ये वीडियो आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर आप एयर 5 का देखना चाहते हैं तो उसके रिव्यू वीडियो का आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप ऊपर आई बटन पर भी जाके देख सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन के बारे में। तो इसमें आपको अप टू 50 डीबी तक एएनसी का सपोर्ट मिल जाता है एंड 50 डीबी भाई बहुत हाई नंबर होता है। क्यों मैं ऐसा बता रहा हूँ? Because जब भी नॉर्मली कोई इंसान बात करता है ना तो करीब 50 से 60 डीबी के आसपास नॉइस क्रिएट करता है। यानी कि अगर आपके सामने कोई इंसान बैठ के बात करे और जैसे ही आप ईयरबड्स को कान में लगा लेते हैं ना एंड एएनसी को ऑन कर देते हैं तो उनका जो वॉइस है वो ऑलमोस्ट आपको सुनाई नहीं देता है। हाँ, अगर बहुत जोर जोर से चिल्लाएगा तो वो डेफिनेटली आपको हल्का सुनाई देगा, बट बहुत कम सुनाई देगा। एंड अगर आप म्यूजिक वगैरह ऑन कर लेते हैं तो भाई बिल्कुल भी आपको सुनाई नहीं देता है। इवन अगर आप आउटडोर में जाके बिजी एरिया में जाके यूज करेंगे ना, बस में ट्रेन में ट्रेवल करते वक्त, उस टाइम भी बाहर का जो नॉइस है वो करीब 70-80% कैंसिल हो जाता है। तो डेफिनेटली एएनसी बहुत कमाल का होता है। एंड यहाँ पर जो नंबर आपको मिलता है, जिस तरह का क्वालिटी आपको दिया गया है वो बहुत अच्छा आपको मिल जाता है। एंड अगर आप कंपेरिजन के हिसाब से देखेंगे तो एयर 5 में भी आपको सिमिलर क्वालिटी का ही मिल जाता है। मैंने दोनों को साइड बाय साइड यूज करके देखा है, मुझे कुछ भी डिफरेंस नोटिस नहीं हुआ। साथ ही साथ जो ट्रांसपेरेंसी मोड है वो भी बहुत अच्छे से दोनों में ही काम करता है। एंड जो इनहेंस वॉइस है वो भाई प्रैक्टिकली बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है, मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा यहाँ पर आपको इन ईयर डिटेक्शन का सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि जब आप ईयरफोन को कान से निकाल लेंगे तो वीडियोस पॉज हो जाएगा, या फिर जो म्यूजिक आप सुन रहे थे वो पॉज हो जाएगा। जैसे आप फिर से लगा लेंगे कान में तो म्यूजिक या फिर वीडियोस ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। एंड एयर 5 में भी इस मामले में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बट हाँ, जो डुअल पेयरिंग है वो हमें Realme buds Air 5 में भी नहीं मिला था। मैंने एक्सपेक्ट किया था कि भाई Air 6 में मिल जाएगा, बट Air 6 में भी डुअल पेयरिंग का सपोर्ट नहीं दिया गया है। हाँ, अगर आप मैनेज करके यूज करना चाहते हैं तो दोनों में ही आपको डिवाइस स्विचिंग का सपोर्ट मिल जाता है। आप ऐप के अंदर जाएंगे तो बटन सेटिंग्स के अंदर ट्रिपल टैप में आपको डिवाइस स्विच करके ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप इसको यहाँ से सिलेक्ट करके रखेंगे तो जब भी आप ट्रिपल टैप करेंगे तो एक डिवाइस से डिस्कनेक्ट होकर दूसरे डिवाइस में कनेक्ट हो जाएगा, जिसके साथ भी आप पहले से पेयर करके रखेंगे। एंड फिर से ट्रिपल टैप करेंगे तो उस डिवाइस से डिस्कनेक्ट होकर फिर से पहले डिवाइस में कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। बट हाँ, डिसअपॉइंटेड हो कि भाई डुअल पेयरिंग का सपोर्ट नहीं दिया है। एंड क्यों नहीं दिया है पता है? अगर सब कुछ एयर 6 में दे देगा तो एयर 6 प्रो को कौन परचेस करेगा। चलिए बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज इस Realme Buds Air 6 के साउंड क्वालिटी के बारे में, एंड क्या एयर 5 से बेटर है या फिर कैसा है उसके बारे में बताएंगे आपको सारा कुछ। बट चलिए उससे पहले लाउडनेस आपको कैसा मिल जाता है इस एयर 6 का एंड क्वालिटी कैसा मिलता है थोड़ा सा समझाने की कोशिश करते हैं।
ਲੁਕਾਵਾਂ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਰੋਕੇ ਮੇਰੇ ਢੋਲ
यहाँ से भी क्लियरली सुनाई दे रहा है।
ਜਾਵੇ ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਪੂਰਾ।
सो डेफिनेटली लाउडनेस तो भाई आपको भर भर के मिल जाता है। अगर आप वॉल्यूम एनहेंसर को ऑन कर लेते हैं तो और भी ज़्यादा लाउड साउंड ये करने लग जाता है। बट अगर बात करूँ साउंड क्वालिटी के बारे में तो एयर 5 हो चाहे एयर 6 हो, दोनों में ही सिमिलर साइज का 12.4 mm के मेगा टाइटनाइजिंग ड्राइवर का यूज किया गया, तो यहाँ पर भी आपको कुछ डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। हाँ, एक डिफरेंस है कि एयर 6 में आपको LHDC codec का सपोर्ट मिल जाता है, जिसके वजह से हाई रिज ऑडियो का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है, लेकिन एयर 5 में आपको LHDC का सपोर्ट नहीं मिलता है।
इसके वजह से क्या डिफरेंस होता है वो हम आगे बात करेंगे। बट हाँ, नॉर्मली अगर आप साउंड क्वालिटी को देखेंगे तो साउंड क्वालिटी भाई बहुत अमेजिंग है। जो बेस है वो आपको यहाँ पर थोड़ा पंची मिल जाता है एंड साथ ही अगर आप बेस को और भी पंची क्रिएट करना चाहते हैं तो ऐप के अंदर आपको डायनामिक बेस का जो ऑप्शन मिल जाता है उसको जब आप यूज करते हैं ना तो बेस भाई बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। एंड जो चीज मुझे एयर 5 में भी अच्छा लगा था वही सेम चीज मुझे इसके साथ भी देखने को मिला है। जो प्रीसेट चार अलग अलग इक्वलाइजर दिया गया ना, अगर आप उसमें स्विच करते हैं ना तो वोकल्स का कुछ भी चेंजेस नहीं होता है, वोकल आपको सिमिलर तरह का देखने को मिल जाता है। सिर्फ जो बेस है, जो ट्रबल का पार्ट है वो हल्का हल्का चेंज होता है। ये चीज डेफिनेटली बहुत अच्छा है कि अगर आपको बेस को ही एनहेंस करना है तो आप बेस को ही एनहेंस कर पा रहे हो, ऐसा नहीं कि बाकी सारा चीजें यहाँ पर चेंज हो रहा है। साथ ही साथ नॉर्मली जो वोकल्स है, जो ट्रबल का पार्ट है वो भी काफी बैलेंस साउंड क्रिएट करता है। सो ओवरऑल जो साउंड क्वालिटी है वो आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। ऐप के अंदर बहुत सारा फंक्शन मिल जाता है जिसकी वजह से आप और भी ज्यादा खुद के हिसाब से ट्वीक करके ईयरबड्स को यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर बात करूं एयर 5 के साथ इसके डिफरेंस के बारे में तो देखो आप यूट्यूब में वीडियोस देख रहे हैं 1080p में देखेंगे यानी कि फुल एचडी पे या फिर 720p में, तो आपको मोबाइल पे कुछ खास फर्क देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, टीवी में देखेंगे, लैपटॉप में देखेंगे तो थोड़ा सा डिफरेंस लगेगा, बट मोबाइल पे उतना फर्क आपको पता नहीं चलता, हल्का सा ही डिफरेंस फील होता है। तो सेम चीज इसके साथ भी है, जैसे आप एलएचडीसी मोड को ऑन करते हैं तो जो साउंड क्वालिटी है ना वो थोड़ा सा और रिफाइंड हो जाता है, थोड़ा सा और क्लियर हो जाता है। बट हाँ, ऐसा मैं नहीं कहूंगा कि बहुत ज्यादा जमीन आसमान का डिफरेंस है। अगर आप ऑलरेडी एयर 5 को यूज करें तो बिल्कुल भी आपको एयर 6 में अपग्रेड करने का जरूरत नहीं है, उतना कुछ खास डिफरेंस आपको नहीं पता चलेगा। तो हाँ, क्वालिटी तो बहुत अच्छा है and one of the best है, जैसे कि मैंने कहा अंडर 3000 रुपीज में। बट कंपेरिजन के हिसाब से देखेंगे तो बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, आपको हल्का सा ही डिफरेंस देखने को मिलेगा। Realme Buds Air 5 में आपको 45 millisecond super low latency gaming mode का सपोर्ट था, जबकि Air 6 में 55 millisecond low latency gaming mode का सपोर्ट है, यानी कि 10 मिलीसेकेंड यहाँ पर बढ़ गया है अगर आप कंपनी के हिसाब से देखेंगे। बट प्रैक्टिकली जो चीजें मैंने नोटिस किया है वो थोड़ा सा डिफरेंट मुझे लगा है। एयर 5 के मुकाबले एयर 6 का लेटेंसी मुझे हल्का सा कम लगा है। हाँ, बहुत डिफरेंस नहीं है बट हल्का सा कम तो है। हो सकता है ये एलएचडीसी कोडेक की वजह से हो रहा है, बट हाँ कुछ तो भाई हो रहा है जिसकी वजह से लेटेंसी मुझे हल्का सा कम लगा है। एंड मैंने ये चीज साइड बाई साइड यूज करके भी देखा है। तो नॉर्मली तो भाई दोनों का ही लेटेंसी आपको बहुत कम मिल जाता है, दोनों के साथ ही आप गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। बट डेफिनेटली मैं एयर 6 को हल्का सा इस बार आगे जरूर रखूंगा। तो गाइज अभी हम लोग पहुंच चुके हैं कंक्लूजन पे एंड मुझे लगता है कि यहाँ पर दो सवाल क्रिएट होता है। एक है अगर आपके पास ऑलरेडी एयर 5 है तो क्या आपको एयर 6 पे अपग्रेड करना चाहिए, एंड दूसरा है नॉर्मली अगर आप तीन हज़ार रुपए के अंदर एक ईयरबड्स परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं तो एयर 6 का क्वालिटी कितना अच्छा है एंड क्या आपको परचेस करना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए पहला क्वेश्चन का आंसर पहले करते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी एयर 5 है तो मुझे नहीं लगता कि आपको एयर 6 में बिल्कुल भी अपग्रेड करने का जरूरत है। बैटरी बैकअप के अलावा आपको कुछ भी खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, सारा चीजें आपको ऑलमोस्ट सिमिलर सही एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा। एंड सेकंड क्वेश्चन का अगर बात करूं तो देखो अपग्रेड तो आपको कुछ खास देखने को नहीं मिलते एयर 5 के मुकाबले, बट डेफिनेटली जो एयर 6 है ना, इसको एक कंप्लीट TWS बना दिया गया है। तो मुझे लगता है कि अंडर 3000 रुपीज में भाई मार्केट में जितना भी TWS अवेलेबल है ये वन ऑफ द बेस्ट है एंड डेफिनेटली आप इसको परचेस कर सकते हैं। सब कुछ आपको बहुत अच्छा मिल जाता है, चाहे वो कॉल क्वालिटी हो, गेमिंग हो, बैटरी बैकअप हो, साउंड क्वालिटी हो, बिल्ड क्वालिटी हो, कंफर्ट आपको नेक्स्ट लेवल का मिल जाता है। साथ ही ANC का सपोर्ट, वायर डिटेक्शन, ऐप का सपोर्ट, ये सब आपके एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा इन्हेंस करेगा। तो मेरी तरफ से तो भाई एक बिग रिकमेंडेशन है, डेफिनेटली आप इसको परचेस कर सकते हैं। मुझे इसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा लगा। इससे पहले एयर 5 भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था एंड सेम चीज़ इसके साथ भी हुआ है, भले ही बहुत अपग्रेड ना देखने को मिले। तो अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो इसका बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। एंड ये जो कलर है ना सिल्वर फ्लेम, ये कलर मुझे पर्सनली भाई बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आप इस कलर के साथ जा सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। सो गाइस आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपका एक एक सब्सक्रिप्शन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी मोटिवेशन मिलता है जिसकी वजह से इस तरह का वीडियोस आप तक पहुंच पाता है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके कमेंट का रिप्लाई हम जरूर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।